वैसे तो गर्मी के दिनों में आप गर्मी धूप और लू से बचने के लिए कई धरह से सतर्क रहते हैं और इससे बचने का पूरा प्रयास भी करते हैं लेकिन इसके बाब जूद हम आपको बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे तिफ्स जिने आजमा कर आप आसानी से गर्मी के दुश प्रभावू से बच सकते हैं पहला टिप्स है खुले शरीर धूप में न निकले अगर आपको निकलना है पड़े तो धूप में निकलने पर सिर अवश्य ढखे और साथ ही अपने शरीर के खुले अंगों को पूरी तरीके से ढखना न भूले आखों पर संग्लासिस लगाए और हो सके तो सफेद या हलके रंग के कॉटन के कपड़े पहन कर ही घर से बाहर निकले दूसरा टिप्स है अचानक थंडी जगह से एकदम गर्म जगह न जाएं खासकर इसी में बैठे रहने के बाद तुरंत धूप में न निकलने वाले हो तो अपने जेब में एक छोटा सा कच्चा प्यास जरूर रख कर निकले गर्मी के मौसम में आने वाले जितने भी मौसमी फल हैं जैसे तर्बूज, खर्बूज या अंगूर इनका भरपूर सेवन करें ताकि आपके शरीर में ठंड़क बनी रहे और गर्मी के दुश्प्रभाव से आप बच सकें बाहर निकलने पर अगर आपको प्यास लगती है तो पानी पीने के बजाए नारियल पानी गन्यकारज जैसे पेव अदार्थों का सेवन करें ताकि शरीर में तरलता तराबट बनी रहे और गर्मी आपके शरीर को हानी ना पहुँझा पाए नारियल पानी पीने से एक पायदा ये भी होगा कि आप दिहाइड्रेशन से बच सकते हैं तो जितना हो सकें जादा से जादा पानी पीए इसके लाबा आप छाच का भी जेवन कर सकते हैं